अहंकार छोड़िए और सीखना शुरू कीजिए। धरती पर जन्म लेने के साथ ही सीखने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। जब हम बड़े होते जाते हैं, सीखने की प्रक्रिया भी विस्तार लेती जाती है। जल्द ही हम उठना बैठना, बोलना चलना सीख लेते हैं। इस बड़े होने की प्रक्रिया के साथ ही कभी-कभी हमारा अहंकार हमसे अधिक बड़ा हो जाता है और तब हम सीखना छोड़कर गलतियां करने लगते हैं। यह अहंकार हमारे विकास मार्ग को अवरुद्ध कर देता है। इस बात की चर्चा करते हुए मुझे एक वाकया याद आ रहा है, जिसकी चर्चा यहाँ करना अच्छा होगा। एक बार की बात है, रूस के ओन्स्पेस्की नाम के एक महान विचारक एक बार संत गुरजिएफ से मिलने उनके घर गए। दोनों में विभिन्न विषयों पर चर्चा होने लगी। ओन्स्पेस्की ने संत गुरजिएफ से कहा, यूं तो मैंने गहन अध्ययन और अनुभव के द्वारा काफ़ी ज्ञान अर्जित किया है, किंतु मैं कुछ और भी जानना चाहता हूँ। आप मेरी कुछ मदद कर सकते हैं? गुरजिएफ को मालूम था कि ओन्स्पेस्की अपने विषय के प्रकांड विद्वान हैं, जिसका उन्हें थोड़ा घमंड भी है। अतः सीधी बात करने से कोई काम नहीं बनेगा। इसीलिए उन्होंने कुछ देर सोचने के बाद एक कोरा कागज उठाया और उसे ओन्स्पेस्की की ओर बढ़ाते हुए बोले, यह अच्छी बात है कि तुम कुछ सीखना चाहते हो, लेकिन मैं कैसे समझूं कि तुमने अब तक क्या-क्या सीख लिया है और क्या-क्या नहीं सीखा है। अतः तुम ऐसा करो कि जो कुछ नहीं जानते हो और जो कुछ जानते हो, इन दोनों के बारे में इस कागज पर लिख दो। जो तुम पहले से जानते हो उसके बारे में चर्चा करना व्यर्थ है और जो तुम जानते नहीं हो उस पर ही चर्चा करना ठीक रहेगा। बात एकदम सरल थी, लेकिन ओन्स्पेस्की के लिए कुछ मुश्किल था। उनका ज्ञानी होने का अभिमान धूल धूसरित हो गया। ओन्स्पेस्की आत्मा और परमात्मा जैसे विषय के बारे में बहुत कुछ जानते थे, लेकिन तत्व स्वरूप और भेद अभेद के बारे में उन्होंने सोचा तक नहीं था। गुरजिएफ की बात सुनकर वे सोच में पड़ गए। काफी देर सोचने के बाद भी जब उन्हें कुछ समझ में नहीं आया तो उन्होंने वह कोरा कागज ज्यों का त्यों गुरजिएफ के थमा दिया और बोले, श्रीमान, मैं तो कुछ भी नहीं जानता।
आज आपने मेरी आंखें खोल दी। ओंस्पेस्की के विनम्रतापूर्वक कहे गए इन शब्दों से गुरजिएफ बेहद प्रभावित हुए। उन्होंने बोले, ठीक है, अब तुमने जानने योग्य पहली बात जान ली है कि तुम कुछ नहीं जानते। यही ज्ञान की प्रथम सीढ़ी है। अब तुम्हें कुछ सिखाया और बताया जा सकता है, अर्थात खाली बर्तन को भरा जा सकता है, किंतु अहंकार से भरे बर्तन में बूंद भर ज्ञान भरना संभव नहीं। अगर हम खुद को ज्ञान को ग्रहण करने के लिए तैयार रखें तो ज्ञानार्जन के लिए सुपात्र बन सकेंगे। ज्ञानी बनने के लिए जरूरी है कि मनुष्य ज्ञान को पा लेने का संकल्प ले और वह केवल एक गुरु से ही स्वयं को न बांधे, बल्कि उसे जहाँ कहीं भी अच्छी बात पता चले उसे ग्रहण करे। दोस्तों, आज की यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताएंगे। अगर अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों को शेयर करने में कंजूसी नहीं करिएगा। साथ ही अपने चैनल katha kavya darpan को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे दूसरी ज्ञानवर्धक कहानी लेकर। तब तक खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।